यदि आप सिर्फ अपने पेरेंट कैटेगरी का यूआरएल और नाम दिखाना चाहते हैं बिना किसी प्लगइन से PHP कोड की सहायता से, जैसे कि आपका ये वेबसाइट का यूआरएल है, जैसे कि होम हो गया, उसके अंदर How to, फिर उसके अंदर वर्डप्रेस का कैटेगरी, फिर आपकी पोस्ट, तो आप सिर्फ कैट-, पेरेंट कैटेगरी ये कहलाएगा। जैसे कि एग्जांपल के तौर पे हमने बनाया कुछ डेमो, जैसे How to एक कैटेगरी हमने बनाई, फिर उसके अंदर दो और कैटेगरी बनाई, वर्डप्रेस और फेसबुक, तो ये पेरेंट कैटेगरी हो गई। इसी और ये वर्डप्रेस जो लिखा है और ये फेसबुक, ये दोनों अलग अलग कैटेगरी, जिसको चाइल्ड कैटेगरी बोलते हैं। यदि यहाँ पे कै-, कैटेगरी बनाई उसके अंदर भी दो तीन कैटेगरी, जितनी भी कैटेगरी बनाना चाहते हैं, तो ये पेरेंट कैटेगरी के बना, बना कहलाया जाएगा, जो जिसके अंदर बनी हुई है, और जो बनी हुई है उसको चाइल्ड कैटेगरी कहेंगे, ठीक है। और इसी के अंदर मान लीजिए इसके अंदर कोई भी कैटेगरी नहीं है, इंफॉर्मेशन कैटेगरी उस पर इंफॉर्मेशन के अंदर कोई कैटेगरी नहीं है, तो ये सिर्फ कैटेगरी कहलाएगा, ना तो पेरेंट ना तो चाइल्ड। तो अभी इस वीडियो में अपन देखेंगे कि आप अपने पेरेंट कैटेगरी का नाम यानी कि टेक्स्ट जो आपने लिखा होगा वो कैसे शो कर सकते हैं। टेक्स्ट जैसे कि हमारी ब्लॉग पोस्ट है, जैसे कि ये, ठीक है। अब इसके अंदर कैटेगरी बनाई हुई है हमने, ठीक है, जैसे अबाउट हो गया, अबाउट के अंदर अबाउट फिल्म, फिर beginning of love, download, download, ठीक है। तो ये पेरेंट कैटेगरी कहलाएगी Download, और इमेज Download और रिज्यूम Download ये चाइल्ड कैटेगरी। और जैसे कि ये बिगिनिंग ऑफ लव एक ही कैटेगरी है, इसके अंदर कोई कैटेगरी नहीं है, तो ये पेरेंट, और तो ये सिर्फ कैटेगरी कहलाएगी, ना तो पेरेंट ना तो चाइल्ड, ठीक है। तो अब जैसे कि यूआरएल में शो करना है, तो यूआरएल तो जैसे कि नेम है यूआरएल का होम, How to, तो हमको How to शो करना है, जैसे कि अपन बनाते हैं ब्रेड क्रम्ब, जैसे ब्रेड क्रम्ब, ठीक है ना। तो यहाँ पे होम और ये वर्डप्रेस और ये टाइटल नेम, वर्डप्रेस हो गया पेरेंट कैटेगरी, और ये होम, होम पेज जो आपका डोमेन नेम रहता है, तो ये तो नाम हो गए। अब इसके अंदर के यूआरएल जैसे कि अपन इसको क्लिक करते हैं या राइट क्लिक करेंगे तो जिसकी लिंक रहती है, जैसे कि लिंक, ये लिंक है, तो इसको शो करना है स्कीमा मार्कअप में या कहीं और लिंक शो करना है और नाम शो करना है कि इस लिंक का नाम क्या है, तो इस लिंक का नाम क्या है, वर्डप्रेस, ठीक है। तो इसको शो करना है, तो सबसे पहले नाम शो करने के लिए जैसे यहाँ पे लिखा है पेरेंट कैटेगरीज नेम शो करने के लिए PHP कोड है, जहाँ पे आप ये PHP कोड को पेस्ट करेंगे वहाँ पे पेरेंट कैटेगरी का सिर्फ नाम दिखाई देने लग जाएगा जो उस पोस्ट में यूज़ होगी। जैसे कि ये हमारी पोस्ट ओपन है, ठीक है, तो इसकी पेरेंट कैटेगरी के नाम यहाँ पे शो होगा, जैसे हम ब्रेड क्रम्ब बनाए होंगे, और फिर उसका यूआरएल दिखाना है तो यूआरएल के लिए ये कोड है, ठीक है। अब इसका एग्जाम्पल ब्रेड क्रम्ब, जैसे स्कीमा मार्कअप में मैं अभी इस समय कोडिंग कर रहा हूँ तो स्कीमा मार्कअप में जैसे How to गए, ठीक है, जैसे यहाँ पे लिखा है ऐड स्कीमा मार्कअप और ब्रेड क्रम्ब स्कीमा मार्कअप में काम आता है ये, ठीक है। तो मैं अपनी कैटेगरी शो करना चाह रहा हूँ, तो देख सकते हैं ये एग्जाम्पल है, इसको भी कॉपी कर लेते हैं। सॉरी, कॉपी क्या करना है, इसको सीधा हम वैलिडेटर में ओपन करते हैं, स्कीमा वैलिडेटर में, तो आपको ज़्यादा सही तरीके से समझ में आएगा। स्कीमा वैलिडेटर, अब हमने नाम और यूआरएल क्यों काम आता है ये देखेंगे, ठीक है ना, ताकि और अच्छे से समझ में आ जाए। यहाँ पे ब्रेड क्रम्ब लिस्ट है। अभी मैं क्यों कह रहा था, देखिए कैटेगरी का नाम जैसे कि नेम है, Parent Category का नेम यहाँ पे शो होगा और आइटम के अंदर आप यूआरएल देंगे। आइटम के अंदर है, ये देखिए आइटम के अंदर अपन को यूआरएल देना कैटेगरी का, तो वो कोड काम आएगा। तो जहाँ पे ऑटोमेटिकली टाइप और यूआरएल जो हमने वहाँ पे ऐड किया हुआ है यहाँ पे शो हो रहा है, ठीक है। तो ये कोड की सहायता से आप फिर देख लीजिए, ठीक है। तो कहाँ गया वो कोड, थोड़ी सी दिखाने के लिए, जैसे कि फर्स्ट लिस्ट में हमने सिर्फ हमने होम यूआरएल का दिया है आइटम के अंदर, तो यहाँ पे देख सकते हैं फर्स्ट में होम और यूआरएल दिया तो ऑटोमेटिक आईडी बन गई, ठीक है ना। अब सेकंड लिस्ट में हम Parent Category का दिखाना चाहते हैं, नेम के अंदर Parent Category Name दिखाना चाहते हैं, तो ये कोड हमने पेस्ट किया हुआ है, ठीक है। एल्स ये आपको किसी और वीडियो में बताऊंगा एल्स क्यों लेके Parent Category इतना यहाँ से यहाँ तक का Parent Category दिखाने के लिए कोड को पेस्ट किया गया है। अब आइटम के अंदर Parent Category का यूआरएल यहाँ से यहाँ तक का Parent Category का यूआरएल दिखाने के लिए इसको पेस्ट किया गया। तो बस ये कोड है, आपको कोड कहाँ गया, ये कोड आपको काफ़ी काम आ सकता है जहाँ पे आपको सिर्फ Parent Category का नाम और यूआरएल दिखाना हो आपके ब्रेड क्रम्ब में, जब इस तरह से आप वेबसाइट बनाए होंगे तब, या कहीं और भी यूज़ कर सकते हैं अपने यूज़ के हिसाब से, ठीक है। बस इतने इस वीडियो में था, वीडियो देखने धन्यवाद।